ओम शन्ति कल्यूक के अंत में स्वयम पिता परमात्मा सिव निराकार भारत भूमी पर अवतरित होते हैं, जो आकर भारत और विश्व परिवर्तन के अनेक रहस्य बताते हैं। परमात्मा नए विश्व का रचियता है, पुरानी दुनिया और अनेक अधर्मों का विनास कराने वाला है। जैसा की गीता में भी लिखा हुआ है, जब जब धर्म की कलानी होती है, तब तब मैं भारत भूमी पर अवतरित होकर। अधर्मों का विनास कराए एक सत्यूगी आदी सनातन देवी देउता धर्म की इस्थापना करता हूं। सत्यता ये है कि परमात्मा कोई विनास नहीं कराता। जब नई दुनिया की इस्थापना परमात्मा के द्वारा हो जाती है तो पुरानी दुनिया का विनास ड्रामा के अनुसार स्वता होता है विश्व परिवर्तन का ये दिव्य करतव्य परमात्मा भारत भूमी पर ही आकर करते हैं अविनासी बाप जो परम पिता परमात्मा निराकार सिव है उनकी आउतरण भूमी भारत होने के कारण भारत अविनासी भूमी बन जाती है विश्व परिवर्तन का आधार भारत ही बनता है जब आत्माएं पवित्र बनती हैं तो उनके लिए पवित्र दुनिया चाहिए इसलिए पुरानी रोरव दुनिया पतित दुनिया नरक महा कल्यूगी को महा विनास कराना होता है स्वयम भगवान ने भारत के विशय में खूने नाहे खेल का रहस्य बताया है भगवान ने विनास और इस्थापना का सारा राज हम बच्चों के समक्ष खोल दिया है और ये भी बताया है कि अंत समय बहुत दर्दनाक द्रस्य सामने आने वाले हैं सिविल वार नैचुरल केलेमिटीज एटोमिक वार आदी में करोडो मनुष्य पसू पक्षी मरेंगे खून की नदियां बहेंगी इन सब द्रस्यों को देखने और अपनी अवस्था को अर्थात अपनी इस्थिती को एक रस रखने के लिए बहुत हिम्मत चाहिए बुद्धी और मन एक परमात्मा के साथ लगी होगी तो ये द्रस्य प्रवावित नहीं करेंगे अर्थात विनास के समय भी भारत का विनास इसलिए नहीं होता कि भारत के मनुष्य परमात्मा को जान लेते हैं, स्वयम को पहचान लेते हैं और एक परमात्मा पर अपने मन बुद्धी को एकागर कर लेते हैं जैसा की गीता में भी लिखा हुआ है मन मनाभाव अपने मन और बुद्धी को मुझ परमात्मा पर एकागर कर लो अभी खूने नाहिक खेल होना है, कल्युक का अंत है, नैचुरल केलिमिटीज होगी, सबका मोत होगा, इसको देखने के लिए बड़ी हिम्मत चाहिए, डरपोक तो जट बेहुस हो जाएंगे, इसमें निडरपना बहुच चाहिए, भारत वासी ही सिव जयनती नहीं मनाते, इसल्ये ही भारत की यह बुरी गती हुई है, भारत वासियों का मोत भी बुरी गती से होता है, वे तो गेस निकलना और खलास, विदेश के विदेशी लोग गेस निकली और खलास हो जाएंगे अर्थात अनुबम परमानुबम वहाँ विनास का कारण बनेंगे विनास का समय जब होता है तो ड्रामा प्लैन अनुसार बॉम्स एक्ट में आ जाएंगे ड्रामा विनास जरूर कराएगा रक्त की नदियां यहां बहेंगी यहां है खूने नाहे खेल नेचुरल केली मीटीज के साथ साथ बहुत आफ़ते आएंगी तुम बच्चों को अभी ऐसी प्रेक्टिस करना है जो अन्त में एक सिव पिता परमात्मा की ही याद रहे नहीं तो बहुत पच्चताना पड़ेगा हाए हाए के बाद फिर जैजेकार होगी भारत में ही रक्त की नदियां पहनी हैं सिविल वार के आसार भी दिखाई ते रहे हैं तुम ब्रामन अभी भारत को स्वर्ग बना रहे हो अर्थात भारत में ग्रह युद्ध होना है जिसके कारण ही खुन की नदियां पहनी है इन नेचुरल केलिमिटीच की भी नूंद ड्रामा में है कल्प पहले भी हुई थी जब यहा जड़ जड़ जड़ी भूत हो जाता है तब सारे भंबोर को आग लग जाती है बच्चों को ख्याल करना चाहिए कितना हाकार होगा बहुत मरेंगे बहुत खुन रेजी होगी भारत में यहा लड़ाई बहुत कड़ी है और जगह इतनी कड़ी लड़ाई नहीं लगती यहा यवनों की लड़ाई गाई हुई है चीड फाल होगी बहुत खराब लड़ाई है देख भी ना सकेंगे भारत में प्रक्रती के पाँचों तत्वों अपना विक्राल रूप दुखाएंगे कहीं आंधी कहीं बार कहीं तूफान अनेक विधियों से इस पुरानी दुख देने वाली स्रश्टी कल्युक का अंत होगा बाबा कहते यहां भी तुम जानते हो कि पिछाड़ी को यहां रक्त की नदियां बहती हैं उस तरफ तो अर्थ क्वेक से मरते हैं उसमें कोई रक्त की नदिया नहीं बहती यहां तो एक दो को खून करते हैं तो रक्त की नदियां बहती हैं यहां बहुत खराब भैबित करन परद्राइन वाला न जारा होता है कोई सहन न कर सके कमज़ोर तो फा हो जाएंगे यह विश्व आत्मा और प्रकरती का खेल है जब आत्मा पवित्र होती है तो प्रकरतीबी पवित्र बनती है विश्व में अमूल भूत परिवर्टन होता है जिसको इस्थापना और विनास का नाम दिया जाता है परंतु जब परमात्मा कहते हैं कि आत्मा पतित बनती है अर्थात विकारी बनती है तो भी प्रक्रती में कुछ विसेश परिवर्टन होते हैं भूकंप आदी आते हैं इसका भी स्वयम भगवान ज्यान देते हैं यहां हार जीत का खेले तुम बच्चे स्रीमत पर चल कर अभी माया रूपी पांच विकारों पर जीत पाते हो फिर आधा कल्प के बाद रावन राज्ये सुरू होता है रावन जीत पा लेता है बाप को भगवान ड्रामा के आदी मध्य अंत को जानते हैं वही ग्यान हम बच्चों को आकर सिखलाते हैं स्वयम भगवान पिता प्रमात्मा बताते हैं दुआपर से जब देवताएं बाम मार्ग में जाते हैं अर्थात पतित बनते हैं तो भी दुनिया में परिवर्टन होता है भोकंप आदी होते हैं जिसमें देविय सब्यता विलीन हो जाती है और नई सब्यता का जन्म होता है पहले विश्व में जो सदा बहार मोसम होता था वहा भी परिवर्तन होता है क्योंकि पहले प्रत्वी 90 अंस के कोण पर सीधी थी वहा 23.5 अंस एक तरफ जुख जाती है जिससे सारे विश्व की भोगोलिक इस्थिती में परिवर्तन हो जाता है भगवान भी भारत में ही आते हैं दुनिया में पीस कब थी फिर वहाँ पीस कब और कैसे होगी यहा बात बाबा कहते तुम बच्चे बता सकते हो नई दुनिया में भारत ही पेरडाइस था अर्थात स स्वर्ग था सबसे 자स्ती पत्थर बुद्धी यह भारत वासी ही बने यहां गीता सास्त्र आदी सब हैं भक्तिमार्ग के अब स्वयम भगवान आकर गीता का सच्चा सच्चा रहिस्य बताते हैं जिसमें भारत और विश्व के परिवर्तन का रहिस्य हम भाई बहynnों को सम्म प्रम्मा मुख द्वारा समझाते हैं तो इस इस्थिती में अपनी अवस्था को एक रस बनाने के लिए बाबा कहते निरंतर एक पिता परमात्मा की याद रहे और कुछ भी याद ना आए देह तता देह के संबंधों के आकरसं से मुक्त हो जाओ, सुख सुविदा के साध्नों से भी मुक्त हो जाओ, अब एक भगवान पिता निराकार परमात्मा पर मन बुद्धी को एक अगर कर, उस परमात्मा की याद में रहे कर स्वयम को पवित्र बनाकर नई सत्यूगी देव ये दुनिया में जाने का पुरुशार्थ करो। अच्छा, ओम शांती।